हेलो गाइस, स्वागत है आपका एक और नई वीडियो के साथ में। ये जो वीडियो होने वाली है, इस वाली वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं हमारी ट्वेल्थ जो क्लास है उसकी अकाउंट्स का syllabus डिस्कस करेंगे हम इस वाली वीडियो में कि क्या-क्या हम अपने जो ट्वेल्थ स्टैंडर्ड है अकाउंटिंग में क्या-क्या पढ़ने वाले हैं, किस तरीके से पढ़ेंगे हम ट्वेल्थ में और कैसे-कैसे हम मार्क्स स्कोर कर सकते हैं, तो वो मैं आप सबको बताऊंगा इस वाली वीडियो में। यहाँ पर जो जनरली हम डिस्कस करेंगे वो syllabus डिस्कस करेंगे और आगे वाली जो वीडियोस होगी उसमें मैं आपको सारी चीज़ें बताऊंगा कि आपने कोई चीज़ कैसे पढ़नी है, किसी चीज़ को आपको याद नहीं हो रही तो उसके सॉल्यूशंस भी आपको मिलेंगे। बाद बाकी का जो भी आपकी प्रॉब्लम्स रहेंगी, अगर आपको उसके इस इशू से रिलेटेड ज़्यादा प्रॉब्लम्स आएगी हमारे पास में तो उससे रिलेटेड भी आपको वीडियोस मिल जाएगी हमारे चैनल पर, ठीक है। तो अगर आप हमारे साथ बने रहेंगे तो आप हमारा जो चैनल है इसको सब्सक्राइब कर दीजिएगा और हमारा जो कोर्स है वो ऑनलाइन भी चल रहा है और ऑफलाइन भी चल रहा है, तो आप उसे भी ज्वाइन कर सकते हैं। अगर आप हमारा ऑनलाइन कोर्स ज्वाइन करते हैं तो उसमें आपको सारी वीडियोस मिलेंगी, आपके जो डाउट्स होंगे वो पर्सनली क्लियर करे जाएंगे और साथ-साथ में उसकी पीडीएफ भी आपको मिल जाएंगी, ठीक है। तो syllabus डिस्कस करते हैं। जब आपका ट्वेल्थ का जो syllabus है, ट्वेल्थ का जो syllabus है आपका syllabus में आ जाता है पार्टनरशिप अकाउंटिंग, ठीक है। पार्टनरशिप अकाउंटिंग में देखिए क्या हो, पार्टनरशिप अकाउंटिंग क्यों पढ़े हम यहाँ पर, क्योंकि जो हमने इलेवेंथ में पढ़ी थी, इलेवेंथ में जो हमने पढ़ी अकाउंटिंग करी थी तो वो हमने सोल प्रोप्राइटरशिप के हिसाब अकाउंटिंग करी थी, यानी कि हमने सिंगल पर्सन की अकाउंटिंग करी थी इलेवेंथ में। और जब हम ट्वेल्थ में करेंगे तो हम ट्वेल्थ में दो जो बुक्स हैं आप में उसमें अकाउंटिंग करेंगे। पहले ही है पार्टनरशिप और दूसरी जो आती है वो आती है आपकी कंपनी अकाउंटिंग, ठीक है। दूसरी आ जाती है आपके पास में कंपनी अकाउंटिंग। तो पार्टनरशिप अकाउंटिंग क्यों? देखिए जैसे जैसे हम अकाउंटिंग आगे करते रहेंगे तो वैसे वैसे हमारा स्टैंडर्ड बढ़ता जाएगा। अभी हम ट्वेल्थ में, ट्वेल्थ में हम पार्टनरशिप अकाउंटिंग सीखेंगे, कंपनी अकाउंटिंग सीखेंगे। जब आप कॉलेज में जाएंगे तब आप फाइनेंशियल अकाउंटिंग सीखेंगे, कॉस्ट अकाउंटिंग सीखेंगे, कॉर्पोरेट अकाउंटिंग सीखेंगे, टैक्स अकाउंटिंग सीखेंगे, मैनेजमेंट अकाउंटिंग सीखेंगे। तो जैसे जैसे हम आगे बढ़ते रहते हैं वैसे भी हमारा अकाउंटिंग का जो स्टैंडर्ड्स है वो भी हाई होते रहते हैं और धीरे धीरे करके हम उन्हें भी पढ़ना होता है हमें, ठीक है। तो जब हम इलेवेंथ में थे, इलेवेंथ में हमने जो अकाउंटिंग करी वो सोल प्रोप्राइटरशिप के हिसाब से करी थी। उसका कारण आपको एक और एक जगह से और पता चल सकता है कि जो कि जो आपने प्रॉफिट और लॉस निकाला था इलेवेंथ में वो आपने किसी के साथ में शेयर नहीं करा था, यानी कि दो पार्टनर नहीं थे, कंपनी नहीं थी, तो आपके पास में जो प्रॉफिट होता था वो भी आप ही का होता था, या फिर अगर फर्म को लॉस हो रहा है तो वो भी आप ही का होता था, ठीक है। उस वाले केस में यानी कि जब हम इलेवेंथ की अकाउंटिंग करते थे तो इलेवेंथ की जो अकाउंटिंग होती है वो सोल प्रोप्राइटरशिप बेसिस पे होती है, और जो आपकी ट्वेल्थ की अकाउंटिंग होगी, ट्वेल्थ की अकाउंटिंग में हम दो अलग अलग पढ़ेंगे, एक कंपनी अकाउंट पढ़ेंगे और दूसरा पार्टनरशिप अकाउंटिंग पढ़ेंगे, ठीक है। <clears throat> तो सबसे पहले देख लेते हैं हमारा जो पार्टनरशिप अकाउंटिंग होता है उसमें कितने चैप्टर्स होते हैं आपके। जो पार्टनरशिप अकाउंटिंग होता है उसमें आपके सात चैप्टर्स होते हैं, one two three four five six seven, ठीक है।
तो हम जो अभी आगे वीडियो में स्टार्ट करेंगे, नेक्स्ट वीडियो में जो आपको चैप्टर स्टार्ट होगा वो फंडामेंटल्स ऑफ अकाउंटिंग स्टार्ट होगा। तो आप हमारी वीडियोस के साथ में बने रहिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है। तो ये सात चैप्टर्स होते हैं आपके इसमें। जो आपके अभी क्वार्टरली एग्जाम होगा, क्वार्टरली एग्जाम में मोस्ट जो मुझे लगता है कि अगर आपके टीचर ने इतनी जल्दी भगा दिया तो आपके ये चार चैप्टर्स आने वाले हैं। गुडविल, प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो तो दो दिन का चैप्टर है, प्रॉपर दो दिन का चैप्टर, उससे रिलेटेड जितनी भी सारी क्वेरीज होंगी वो मैं आपको चैनल पे बता दूंगा। फंडामेंटल ऑफ जो पार्टनरशिप है उसमें थोड़ा सा टाइम लगेगा और आपका एडमिशन वाले में थोड़ा सा पार्ट लगेगा, मतलब पार्ट लगेगा मतलब टाइम लगेगा इस वाले पार्ट में। तो जो आपका क्वार्टरली एग्जाम के हिसाब से बताऊं तो क्वार्टरली एग्जाम के हिसाब से जो फंडामेंटल ऑफ अकाउंटिंग है और आपका जो एडमिशन ऑफ अ पार्टनर है, इनसे बहुत सारे क्वेश्चंस आने वाले हैं। ये आपका ऑलमोस्ट सेवेंटी परसेंट जो syllabus होगा वो इसी में से आएगा आपका, ठीक है। सेवेंटी परसेंट जो syllabus है वो आपका इसी में से आएगा, फंडामेंटल ऑफ पार्टनरशिप और एडमिशन ऑफ अ पार्टनर से क्वार्टरली में, ठीक है। आगे जब आएगा बोर्ड के आगे जब चैप्टर कंप्लीट करा देंगे थोड़े से बहुत आपके यहाँ चैनल पर, तो आपको आगे की इन्फॉर्मेशन भी मैं दे दूंगा कि क्या-क्या पढ़ना है, कौन से ऑप्शंस आते हैं पेपर में, कि अगर आपका कोई चैप्टर कंप्लीट नहीं है ढंग से और एक चैप्टर कंप्लीट है तो आप कौन सा एक बार के लिए इग्नोर कर सकते हैं। वैसे तो जब तक ट्वेल्थ आएगी पूरी की पूरी कंप्लीट होगी तो हमारे चैनल पे आपको सारी वीडियोस मिल चुकी होंगी सारे syllabus की, ठीक है। तो ये हो गई आपकी पार्टनरशिप अकाउंटिंग। पार्टनरशिप अकाउंटिंग के बाद हम आ जाते हैं अपनी कंपनी अकाउंटिंग पे। कंपनी अकाउंटिंग यार ट्वेल्थ की बिल्कुल जान है। अगर आपको कंपनी अकाउंटिंग आती है तो आपको कोई फेल ही नहीं कर सकता, क्योंकि पार्टनरशिप अकाउंटिंग का वेटेज इतना नहीं है एट्टी में जितना आपका कंपनी अकाउंटिंग का वेटेज है। क्यों? क्योंकि आपका पेपर जो होता है बोर्ड में वो होता है एट्टी के हिसाब से, यानी कि अस्सी नंबर का आपका पेपर होता है। अस्सी में से शेयर्स और डिबेंचर्स ये दो चैप्टर ही आपके बीस से तीस मार्क्स के आते हैं। बीस से तीस मार्क्स, ये तीस से पैंतीस भी हो सकता है, याद रखना। आईएससी बोर्ड जो है आपका उसमें एक वो क्या नाम है, मे बी 2019 का जो पेपर है उसमें थर्टी थ्री या थर्टी फोर मार्क्स का पेपर आ रखा था आपका, थर्टी थ्री या थर्टी फोर मार्क्स का सिर्फ शेयर्स और डिबेंचर्स में। ये चैप्टर तो मैं जब आपको पढ़ाऊंगा आप बोलेंगे कि बहुत अच्छे से क्लियर है चैप्टर, और आपको जब कराऊंगा तो आप बोलेंगे सर मजा आ गया इस वाले चैप्टर को पढ़ने में। तो ये वाले चैप्टर्स आपने अच्छे से करने हैं, शेयर्स और डिबेंचर्स चाहे आप कहीं से भी पढ़ें, इन दो चैप्टर्स को बिल्कुल ढंग से पढ़ना कि आपका कुछ भी चीज़ इसमें से छूटे ना, ठीक है। तो बीस से तीस मार्क्स का ये हो गया, और कैश फ्लो स्टेटमेंट ये दस नंबर का क्वेश्चन, अगर अस्सी नंबर का पेपर आ रहा है आपका तो ये दस नंबर का क्वेश्चन आपका आएगा ही आएगा, ठीक है। यानी कि दस दस नंबर ये हो गए आपके, तीस नंबर ये हो गए। सिर्फ इन दो चैप्टर्स की बात कर रहा हूं मैं। चालीस नंबर, चालीस से पचास नंबर की आपकी कंपनी अकाउंटिंग आ जाएगी।
चालीस से पचास नंबर की आपकी कंपनी अकाउंटिंग आएगी और जो बीस से तीस मार्क्स होंगे वो आपकी पार्टनरशिप अकाउंटिंग आएगी। तो ये जो आपका है, ये आपका syllabus है जो आपने सारे चैप्टर्स पढ़ने हैं ट्वेल्थ में। तो जो हम कल स्टार्ट करेंगे, यानी कि या फिर कल स्टार्ट बोल सकते हैं या फिर आज रात में भी जो हम चैप्टर स्टार्ट करेंगे वो हम करेंगे फंडामेंटल्स ऑफ अकाउंटिंग, ठीक है, यानी कि फर्स्ट चैप्टर स्टार्ट करेंगे फंडामेंटल्स ऑफ पार्टनरशिप। तो इस वाले चैप्टर्स के आपको सारी डिटेल्स मिलेंगी, पहले थ्योरी मिलेगी, उसके बाद एक एक जो टॉपिक्स होंगे इनका टॉपिक समझाया जाएगा और then आपको उसके न्यूमेरिकल्स सॉल्यूशन भी हमारे चैनल पे कराए जाएंगे। तो इस वाली वीडियो के लिए इतना ही है, thank you. और अपने फ्रेंड्स के साथ में syllabus शेयर कर दीजिएगा, और भी काफ़ी सारी वीडियोस आने वाली है चैनल पे, तो उसके लिए सब्सक्राइब कर दीजिएगा चैनल अगर आप पहली बार आए हैं। Thank you.